स्वामी विवेकानंद एक सामान्य परिवार में जन्म लेने वाले नरेंद्रनाथ ने अपने ज्ञान तथा तेज के बल पर विवेकानंद बने। स्वामी विवेकानंद भारत के कई महापुरुषों में से एक थे जिन्होंने विश्व भर में भारत का नाम रोशन करने का कार्य किया। अपने भाषण द्वारा उन्होंने पूरे विश्व भर में हिंदुत्व के विषय में लोगों को जानकारी प्रदान की तथा अपने महान कार्यों द्वारा उन्होंने पाश्चात्य जगत में सनातन धर्म, वेदों तथा ज्ञान शास्त्र को काफी ख्याति दिलाई और विश्व भर में लोगों को अमन तथा भाईचारे का संदेश दिया। इसके साथ ही उनका जीवन भी हम सबके लिए एक सीख है। स्वामी विवेकानंद का जीवन परिचय। भारत अनेक संतों, विद्वानों एवं दार्शनिकों का साक्षी रहा है। स्वामी विवेकानंद स्वयं एक महान संत, विद्वान और दार्शनिक थे। स्वामी विवेकानंद का जन्म कलकत्ता, कोलकाता में शिमला पल्ले में 12 जनवरी अठारह को हुआ था। उनके पिता का नाम विश्वनाथ दत्त था जो कि कलकत्ता, कोलकाता उच्च न्यायालय में वकालत का कार्य करत थे और माता का नाम भुवनेश्वरी देवी था। स्वामी विवेकानंद श्री रामकृष्ण परमहंस के मुख्य अनुयायियों में से एक थे। इनका जन्म से नाम नरेंद्रनाथ दत्त था। वह भारतीय मूल के व्यक्ति थे जिन्होंने वेदांत के हिंदू दर्शन और योग को यूरोप व अमेरिका में परिचित कराया। उन्होंने आधुनिक भारत में हिंदू धर्म को पुनर्जीवित किया। उनके प्रेरणादायक भाषणों का अभी भी देश के युवाओं द्वारा अनुसरण किया जाता है। उन्होंने एक हजार आठ सौ तिरानवे में शिकागो की विश्व धर्म महासभा में हिंदू धर्म को परिचित कराया था। स्वामी विवेकानंद अपने पिता के तर्कपूर्ण मस्तिष्क और माता के धार्मिक स्वभाव से प्रभावित थे। उन्होंने अपनी माता से आत्मनियंत्रण सीखा और बाद में ध्यान में विशेषज्ञ बन गए। उनका आत्मनियंत्रण वास्तव में आश्चर्यजनक था, जिसका प्रयोग करके वह आसानी से समाधि की स्थिति में प्रवेश कर सकते थे। उन्होंने युवा अवस्था में ही उल्लेखनीय नेतृत्व की गुणवत्ता का विकास किया। वह युवा अवस्था में ब्रह्म समाज से परिचित होने के बाद श्री रामकृष्ण के संपर्क में आए। वह अपने साधु भाइयों के साथ बोरानगर मठ में रहने लगे। अपने बाद के जीवन में उन्होंने भारत भ्रमण का निर्णय लिया और जगह-जगह घूमना शुरू कर दिया और तिरुवनंतपुरम पहुंच गए, जहां उन्होंने शिकागो धर्म सम्मेलन में भाग लेने का निर्णय किया। कई स्थानों पर अपने प्रभावी भाषणों और व्याख्यानों को देने के बाद वह पूरे विश्व में लोकप्रिय हो गए।
उनकी मृत्यु 4 जुलाई 1902 को हुई थी। ऐसा माना जाता है कि वह ध्यान करने के लिए अपने कक्ष में गए और ध्यान के दौरान ही उनकी मृत्यु हो गई। स्वामी विवेकानंद की शिक्षा। नरेंद्रनाथ ने प्रायः घर पर ही पढ़ाई की। अध्ययन के अलावा वे अभिनय, खेल एवं कुश्ती में भी रुचि रखते थे। वे अनेक कलाओं में प्रवीण थे। वे अपनी बाल्यावस्था से ही ऊर्जा से परिपूर्ण थे। वे संस्कृत भाषा में प्रवीण थे। उन्होंने कलकत्ता, कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में अध्ययन किया। वे दर्शन शास्त्र में अच्छे थे। वे ब्रह्म समाज से जुड़े। अपने पिता की मृत्यु के पश्चात उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। इसने उनके मन को काफी व्याकुल कर दिया। इन सबके दौरान वे संत रामकृष्ण परमहंस से दक्षिणेश्वर में मिले और उनके शिष्य बन गए। निर्विकल्प समाधि से गुजरने के बाद वे विवेकानंद बने। बाद में उन्होंने संत रामकृष्ण के मठ का प्रभार लिया। वे देश भर के बहुत से तीर्थ स्थानों पर गए। एक हजार आठ सौ तिरानवे ई में वे शिकागो के धर्म संसद में शामिल हुए। वहां उन्होंने पूरब की संस्कृति और विशेषताओं के बारे में बताया। शून्य पर किया गया उनका भाषण आज भी सराहा जाता है। स्वामी विवेकानंद का राष्ट्र को योगदान। एक हजार आठ सौ सत्तानवे ई में उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। यहाँ अनुयायियों को वैदिक धर्म के बारे में पढ़ाया जाता था। मिशन ने सामाजिक सेवाएं भी की। गरीबों के लिए विद्यालय, अस्पताल, अनाथालय आदि खोले गए। मिशन का लक्ष्य भारतीय संस्कृति के बारे में जागरूकता फैलानी थी। वह हिंदू धर्म के प्रति बहुत उत्साहित थे और हिंदू धर्म के बारे में देश के अंदर और बाहर दोनों जगह लोगों के बीच में नई सोच का निर्माण करने में सफल हुए। वह पश्चिम में ध्यान, योग और आत्मसुधार के अन्य भारतीय आध्यात्मिक रास्तों को बढ़ावा देने में सफल हो गए। वह भारत के लोगों के लिए राष्ट्रवादी आदर्श थे। स्वामी विवेकानंद के विचार। स्वामी विवेकानंद के विचार अधिक प्रेरणादायक है। वह बहुत धार्मिक व्यक्ति थे क्योंकि हिंदू शास्त्रों जैसे वेद, रामायण, भगवद गीता, महाभारत, उपनिषद, पुराण आदि में रुचि रखते थे। वह भारतीय शास्त्रीय संगीत, खेल, शारीरिक व्यायाम और अन्य क्रियाओं में भी रुचि रखते थे। उन्होंने राष्ट्रवादी विचारों के माध्यम से कई भारतीय नेताओं का ध्यान आकर्षित किया। भारत की आध्यात्मिक जागृति के लिए श्री अरबिंद ने उनकी प्रशंसा की थी।
महान हिंदू सुधारक के रूप में जिन्होंने हिंदू धर्म को बढ़ावा दिया, महात्मा गांधी ने भी उनकी प्रशंसा की। उनके विचारों ने लोगों को हिंदू धर्म का सही अर्थ समझाने का कार्य किया और वेदांतों और हिंदू अध्यात्म के प्रति पाश्चात्य जगत के नजरिए को भी बदला था। उनके इन्हीं कार्यों के लिए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, वह स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, ने कहा कि स्वामी विवेकानंद ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदू धर्म तथा भारत को बचाया था। उनके प्रभावी लेखन ने बहुत से भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ताओं जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक, अरविंद घोष, बाघा जतिन आदि को प्रेरित किया। उपसंहार। स्वामी विवेकानंद जी ने विश्व को भारतीय संस्कृति और परंपरा का सम्मान करना सिखलाया। वे एक महान संत, दार्शनिक और सच्चे देशभक्त थे। स्वामी विवेकानंद जी एक ऐसे व्यक्ति थे जो अपने जीवन के बाद भी लोगों को निरंतर प्रेरित करने का कार्य करते हैं तथा जिनके जीवन से हम सदैव कुछ ना कुछ सीख सकते हैं।